So our first question is use Euclid's division algorithm to find the HCF of 135 and 225, 196 and 38220 and third is 867 and 255. Euclid division algorithm का यूज़ करके हमें इनके एचसीएफ फाइंड आउट करने हैं। तो फर्स्ट से स्टार्ट करते हैं। हमें वो स्टेप्स पता है कि हम कैसे ये एचसीएफ फाइंड आउट कर सकते हैं। सबसे पहले हम इन्हें a is equals to B Q plus R की फॉर्म में लिखेंगे, जहाँ पे a रिप्रेजेंट करेगा ग्रेटर नंबर को और b रिप्रेजेंट करेगा स्मॉलर नंबर को। और अगर हम इस क्वेश्चन में देखें तो ग्रेटर नंबर है फर्स्ट में that is 225 and smaller number है 135। अब हमें पता है 225 135 से बड़ा है, तो हम लिख सकते हैं 225 is equals to 135 multiplied by 1 plus 90। और हम यहाँ से ये नोटिस करेंगे कि रिमाइंडर ज़ीरो के इक्वल नहीं आया। अब रिमाइंडर ज़ीरो के इक्वल नहीं आया तो हम एक एक पोजीशंस इन्हें लेफ्ट शिफ्ट करेंगे और जैसे ही हम इन्हें एक एक पोजीशंस लेफ्ट शिफ्ट करेंगे तो ये आएगा 135 is equals to 90 multiplied by 1 plus 45। जब हमने एक एक पोजीशन बी को और रिमाइंडर को लेफ्ट साइड शिफ्ट करा था और दोबारा इक्वेशन बनाई सॉल्व करके, तो हमारा इस बार रिमाइंडर आ रहा है 45, जो कि इस बार भी हमारा रिमाइंडर ज़ीरो नहीं आया। नेक्स्ट दोबारा हम एक एक पोजीशन लेफ्ट शिफ्ट करेंगे इन्हें, इसके बाद जो इक्वेशन मिलेगी हमें वो होगी 90 is equals to 4 multiplied by 2 plus 0। अब हम देख सकते हैं कि इस केस में हमारा रिमाइंडर आ जाएगा ज़ीरो। तो हम इसी इक्वेशन को ध्यान में रखेंगे। इस इक्वेशन में a हो गया हमारा 90, b हो गया हमारा 45, q यानी कि क्वोशेंट हो गया हमारा 2 और रिमाइंडर हो गया हमारा ज़ीरो। और ऐसे इक्वेशन जिसमें रिमाइंडर ज़ीरो आ जाता है वो ही इक्वेशन में हम ये चेक करते हैं कि b क्या है। B यहाँ पे हमारा है 45, तो 135 और 225 का एचसीएफ यानी कि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर आ जाएगा 45। नेक्स्ट अगर हम सेकंड पार्ट को देखें इस क्वेश्चन के, इसमें दो नंबर्स हमारे पास हैं 38,220 और 196। हम देख सकते हैं कि 38,220 196 से बड़ा है, तो हम इसे कुछ इस टाइप से लिखेंगे यूक्लिड डिवीजन लेमा के फॉर्म में, like 38,220 is equals to 196 multiplied by 195 plus 0। अब हम ये देख सकते हैं कि यहाँ पे फर्स्ट इक्वेशन में ही ज़ीरो आ चुका है, तो जिस इक्वेशन में ज़ीरो आ जाए उसमें हम ए, बी और क्यू और आर पुट करते हैं। तो ए हमारा यहाँ पे था 38,220, बी हमारा यहाँ पे था 196, क्यू हमारा यहाँ पे था 195 एंड आर हमारा यहाँ पे था 0। और एक ऐसी इक्वेशन जिसमें 0 आ जाता है उस इक्वेशन में जो बी होता है वो ही होता है हमारा हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। तो सेकंड पार्ट में हमारा हाईएस्ट कॉमन फैक्टर आ जाएगा 196। So the HCF will be 196। अगर इस क्वेश्चन का हम थर्ड पार्ट देखें तो थर्ड पार्ट है 867 और 255 के बीच में हाईएस्ट कॉमन फैक्टर फाइंड करना। तो सबसे पहले यूक्लिड डिवीजन लेमा के अकॉर्डिंग हम इन्हें लिखेंगे, that is 867 is equals to 255 multiplied by 3 plus 102। हमें पता है ए यहाँ पे होगा 867, बी यहाँ पे होगा 255, क्यू यहाँ पे होगा quotient that is 3 and remainder हमारा यहाँ पे होगा 102। सो अभी हमारा रिमाइंडर 0 के इक्वल नहीं आया तो हम दोबारा यूक्लिड डिवीजन लेमा पुट करेंगे, अप्लाई करेंगे और इन सभी नंबर्स को एक एक पोजीशन लेफ्ट साइड शिफ्ट कर देंगे। जैसे ही हम इन सभी नंबर्स को एक एक लेफ्ट साइड पोजीशन शिफ्ट करेंगे तो हमारा नेक्स्ट इक्वेशन जो आएगी हमारी वो आएगी 255 is equals to 102 multiplied by 2 plus 51। हम अब देख सकते हैं कि अब भी हमारा रिमाइंडर 0 के इक्वल नहीं आया, तो हम दोबारा यूक्लिड डिवीजन लेमा लगाएंगे। इस बार हम 102 को ए की जगह शिफ्ट कर देंगे, 51 को बी की जगह शिफ्ट कर देंगे। तो नेक्स्ट इक्वेशन हमारी आएगी 102 is equals to 51 multiplied by 2 plus 0। Yes, अब हमारा इस इक्वेशन में रिमाइंडर 0 आ चुका है। सो हम इस इक्वेशन में A B Q and R put करेंगे कि ए कौन है, बी कौन है, क्यू कौन है और आर कौन है। तो ए हो जाएगा हमारा 102, बी हो जाएगा हमारा 51, क्यू हो जाएगा हमारा 2 एंड आर रिमाइंडर हो जाएगा हमारा 0। तो जो इस इक्वेशन में बी होगा वही हमारा हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होगा। तो इस इक्वेशन में हमारा हाईएस्ट कॉमन फैक्टर HCF आएगा 51।